दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग E.V. Lucas का लिखा एक एसे डिस्कस करेंगे जिसका नाम है थर्ड Thoughts. ये एसे नहीं है बल्कि कहानी की फॉर्म में लिखा गया है, सब मैं आपको बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में।
ये जो एसे है थर्ड Thoughts, ये एसे नहीं है बल्कि एक शॉर्ट स्टोरी की फॉर्म में लिखा गया है। मैं पूरी स्टोरी आपको समझा देता हूँ ताकि आपको ये एसे समझ में आ जाए। ये एक समरी की तरह बनाई हुई वीडियो है। चलिए शुरू करते हैं। हमारे राइटर जो हैं, ये कहानी उनके एक बिजनेसमैन दोस्त, दोस्त ने उनको सुनाई थी। कहानी क्या है हम समझने की कोशिश करते हैं। कहानी का मेन कैरेक्टर जो है एक बिजनेसमैन है, नाम नहीं बताया गया। वो बिजनेसमैन है लेकिन कच्चा बिजनेसमैन है, उसको हमेशा घाटा होता है, प्रॉफिट उसका कभी बनता ही नहीं है। वो जो भी चीज़ें खरीदता है लॉस में निकालता है। लेकिन किस्मत से इस आदमी को एक दिन एक ऐसा सौदा मिल गया जिसमें इसको बहुत मोटा प्रॉफिट मिला। ये राइटर को खुद बताया था कि मेरी किस्मत इतनी ख़राब है कि मार्केट में मैं महंगी चीज़ें लेता हूँ और लोगों को सस्ते में बेचने के लिए। फिर एक दिन मैं घूमते घूमते मेरी नज़र पड़ी वाटर कलर की एक पेंटिंग पर और मुझे लगा कि हो सकता है कि ये पेंटिंग टर्नर की होगी। जे एम डब्ल्यू टर्नर, जो उस वक्त का बड़ा पेंटर था, जिसकी पेंटिंग की बहुत कीमत थी मार्केट में। शायद गलती से ये कीमती आइटम यहाँ पर बाज़ार में पड़ा है जहाँ पर इसकी कोई वैल्यू नहीं है। मैं गया और अकड़ के उस आदमी से पूछा कितने की है। वो बंदा बोला कि मुझे नहीं पता कि ये पेंटिंग टर्नर की है या नहीं, लेकिन मैं आपको दस शिलिंग में दे दूँगा, आप ले लो। तो राइटर भी अगले हफ्ते लंदन जा रहा था, ख़रीद ली उसने कि लंदन में पता कर लूँगा, इतनी तो नुकसान खाई है, एक और सही, लेकिन दस शिलिंग बहुत महंगा सौदा नहीं है, असली माल है, कड़क माल है कि नहीं है, मैं लंदन में पता कर लूँगा। दुकानदार ने तो ये कहकर अपना पल्ला झाड़ लिया कि बिका हुआ माल वापस नहीं होगा। ठीक है, अब कमाल की बात ये थी, यहाँ पर वो राइटर को बताता है बिजनेसमैन कि मुझे उस पेंटिंग का एक ख़रीदार मिल गया। ख़रीदार भी ऐसा मिला कि उस पेंटिंग के मुझे फिफ्टी पाउंड्स देने को तैयार हो गया। तो बहुत मोटा प्रॉफिट हुआ, आप समझ सकते हो, दस शिलिंग की ली थी, पचास गुना से भी ज़्यादा प्रॉफिट हुआ जो एक्सपेक्टेड नहीं था। लेकिन उस प्रॉफिट के बाद यहाँ पर वो बिजनेसमैन राइटर को बोलता है कि मेरे दिमाग में सबसे पहली चीज़ ये आई कि जिस गली में मैंने डीलर से ये पेंटिंग ली थी ना, उसका बिहेवियर बड़ा अच्छा था मेरे लिए, उसको इस प्रॉफिट में से कुछ तो हिस्सा देना चाहिए। तो मैंने अपना हाफ प्रॉफिट, यहाँ पर बिजनेसमैन बोल रहा है कि मैंने अपना हाफ प्रॉफिट उसे देने का सोचा। फिर वो बैठकर एक नोट लिखने लगा उस डीलर को, मतलब वो बोलता है, बिजनेसमैन बोलता है कि मैं एक नोट लिखने लगा उस डीलर को कि ये तो असली टर्नर की पेंटिंग निकली, मैंने इतना इतना प्रॉफिट कमाया और ये हाफ प्रॉफिट मैं तुम्हें भेज रहा हूँ इस तरीके से। लेकिन वो नोट लिखने के बाद मेरे ऊपर न जाने क्या हुआ, मैंने उस नोट पर स्टैंप नहीं लगाया, उसको पोस्ट नहीं किया, बस बिस्तर पर जाकर लेट गया। सुबह साढ़े तीन बजे के आसपास, आधी रात ही होती है उस टाइम पर मैं उठा और अपनी ज़िंदगी की गलतियों के बारे में सोचा। रात को उठकर कभी कभी आता है दिमाग में, इतना मोटा प्रॉफिट कमा लिया, आज तक तो कमाया नहीं था, कि मैंने सौदेबाजी में कितना नुकसान झेला है। आज तक मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सौदेबाजी की है, कितना नुकसान झेला है। आज जब मेरी मेहनत से ये प्रॉफिट बना है, मैंने उसको ख़रीदा जो ख़रीदार था इसका, मैं आधा हिस्सा उस डीलर को क्यों दूँ? क्यों मैं इतना आइडियलिस्टिक बनूँ? आधा देना सही नहीं है। तो मैंने तय किया कि मैं दस पाउंड दूंगा ओनली। ये सोचकर मैं फिर से लेट गया, लेकिन दिमाग में अब भी वही चल रहा था। एक शॉर्ट स्टोरीज की किताब उठा ली, पढ़ने लगा आधी रात में, और आंखें बंद करके दोबारा सोचने लगा कि यार मैं दस पाउंड्स भी क्यों दे रहा हूँ, इतनी दया दिखा क्यों रहा हूँ। माना कि वो एक बड़ा नाइस बंदा है, ओल्ड मैन है, लेकिन दस पाउंड बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, पाँच पाउंड्स काफ़ी हैं। और मैं सो गया। अब सुबह जब आँख खुली तो फिर से डीलर के बारे में मैं सोचने लगा कि यार मैं पाँच पाउंड्स भी क्यों दूँ, उसका हक ही क्या बनता है इन पैसों पर। लाइफ में पहली बार मैंने मौके का प्रॉफिट कमाया, मेरे मौके का प्रॉफिट मेरे हाथ में लगा और मैं किसी और को दे दूँ। मैं क्यों किसी औरत की तरह सोच रहा हूँ? मुझे तो रॉकफेलर, जो कि अमेरिका की एक फेमस फैमिली है पैसे वाली, वेंडरबिल्ट्स, ये भी एक फेमस फैमिली है पैसे वालों की, बड़ी पैसे वाली फैमिलीज़ है, करोड़ों का प्रॉफिट धाप जाते हैं ये लोग, डकार भी नहीं लेते। तो मैं क्यों इतना सोच रहा हूँ, इनकी तरह सोचना चाहिए मुझे। हाँ, एक पाउंड मैं उस आदमी को चलते फिरते कभी गिफ्ट की तरह दे दूंगा, और अगर मैं उसे कुछ देने के बारे में सोच भी रहा हूँ ना, यही अपने आप में बड़ी बात है। इसके बाद वो बंदा जो था, मतलब यहाँ पर जो बिजनेसमैन राइटर को अपनी स्टोरी सुना रहा है, वो क्लब चला गया। वो बताता है कि मैं क्लब चला गया और वहाँ पर भी मेरे दिमाग में छत्तीस बातें चल रही थी। तो वहाँ पर क्लब में दिमाग में जब ऐसी बातें चल रही थी, मैं गेम खेलने लगा। गैम्बलिंग होती है ना, जुआ खेलने लगा। और इसी सोच विचार में मैंने अपने सारे प्रॉफिट को गेम में लगा दिया। वहाँ मैं सारा का सारा पैसा हार गया। तो इस तरह से ये कहानी ख़त्म होती है। इस कहानी के कंक्लूज़न में यहाँ पर राइटर हमको बताना चाह रहे हैं, इस कहानी का कंक्लूज़न क्या निकला? ज़्यादा सोचने से हमेशा नुकसान ही होता है। या तो वो प्रॉफिट अपने पास में रख लेता या फिफ्टी परसेंट उसको दे देता। इतना सोचने की ज़रूरत नहीं थी, ज़्यादा सोचेगा नुकसान होगा। तो यहीं पर ये ऐसे ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ इससे आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरी कहानी समझ में आई होगी दोस्तों। काफ़ी सारे ऐसे एसेज होते हैं जिनसे हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। ऐसे और भी एसेज डिस्कस करूंगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।